हेलो एवरीवन तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम Flutter में एपीआई इंटीग्रेट कैसे करें। तो एपीआई इंटीग्रेट करने के लिए सबसे पहले हमें एपीआई चाहिए होगी। तो एपीआई हम लेंगे इस वेबसाइट से, जो कि है जेसॉन प्लेस होल्डर। तो ये हमें कई तरह के एपीआई एंड पॉइंट प्रोवाइड करता है। तो जो हमारी बेस यूआरएल है वो होने वाली है ये डॉट कॉम तक। और जो हमारे एंड पॉइंट है जिससे हमें डेटा मिलेगा डिफरेंट डिफरेंट टाइप का, वो हो गए हमारे ये posts, comments, album, photos, users, to dos. तो एक बार हम देख लेते हैं कि यहाँ पे डेटा कैसा आ रहा है। तो सबसे पहले मैं इस बेस यूआरएल को कॉपी करूँगा और यहाँ पे इसे पोस्ट्स एंड पॉइंट के साथ कॉल कर दूँगा। तो ये हमारा जेसॉन डेटा आ रहा है। जैसे इसमें भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि पोस्ट में हमारे पास हंड्रेड एंट्रीज़ है डेटा की, तो यहाँ पे हंड्रेड, हंड्रेड हमें जेसॉन ऑब्जेक्ट मिलेंगे। तो इस एपीआई में हमें सबसे पहले मिला एक लिस्ट ऑफ जेसॉन ऑब्जेक्ट, जिसके अंदर हमारे पास अलग-अलग जेसॉन ऑब्जेक्ट्स हैं। और इस जेसॉन ऑब्जेक्ट्स के अंदर हमारे पास मेनली यहाँ पे चार की है, यूज़र आईडी, आईडी, टाइटल और बॉडी। तो मैंने इन सारी एंड पॉइंट्स को चेक किया था, तो उसमें से मुझे जो थोड़ा ट्रिकी पार्ट लगा वो था ये यूज़र्स वाला। तो ये बाकी के जितने भी है टू डूज़, एल्बम, कमेंट्स, ये सब इजी हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे ये कि हम इस यूज़र्स वाली एपीआई को कैसे इंटीग्रेट करें। तो मैं यहाँ पे इसको कॉल करता हूँ और यहाँ पे हमें मिल जाता है इन टेन यूज़र्स का डेटा जो कि इस एपीआई में दिया हुआ है। यहाँ पे भी हमें ये लिस्ट ऑफ जेसॉन ऑब्जेक्ट मिलेगा और एक जेसॉन ऑब्जेक्ट के अंदर हमारे एक यूज़र की डिटेल रहेगी और ऐसे ही सारे हमें यूज़र्स की डिटेल इन जेसॉन ऑब्जेक्ट्स के अंदर मिलेगी। तो इस, इस जेसॉन ऑब्जेक्ट के अंदर भी हमारे पास काफ़ी डेटा है, जैसे कि हमारे पास ये आईडी की है, user ID, name, user name, email and address जो है वो हमारा एक और जेसॉन ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर भी हमें काफ़ी सारी कीज़ मिलती हैं, स्ट्रे-, स्ट्रीट, सिटी वगैरह। और इसके अंदर एक और जो ये कंपनी नाम की की है, इसके अंदर भी हमें एक और जेसॉन ऑब्जेक्ट मिलता है। तो चलिए देखते हैं कि हम इसको कैसे इंटीग्रेट करेंगे। तो सबसे पहले मैं इस बेस यूआरएल को कॉपी कर लेता हूँ और हमारे पास यहाँ पे जो Flutter ऐप है वो डिफ़ॉल्ट है, जो, जो कि हमें बेस प्रोजेक्ट क्रिएट करने पे मिलता है। तो मैं सबसे पहले, हम्म, इसको हटा देता हूँ सारा और यहाँ पे मैं एक स्टेटफुल क्लास बना लूँगा होम पेज नेम से, या होम स्क्रीन नाम दे देते हैं इसे। और यहाँ से भी हम इसे हटा के होम स्क्रीन कर देंगे और मैं इसको यहाँ पर सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमें कुछ नहीं आ रहा है क्योंकि हमने सब कुछ हटा दिया है। तो मैं यहाँ पर इसको स्कैफोल्ड पास कर दूँगा और एक बेसिक ऐप बार पास कर देता हूँ। ऐप बार टाइटल में टेक्स्ट और डेटा के अंदर यूज़र APIs. हाँ, तो अब हम यहाँ पे एक फंक्शन बना लेते हैं जिसके थ्रू हम इस एपीआई को कॉल करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक फंक्शन बना लेता हूँ वॉइड गेट यूज़र्स डेटा और इसके अंदर हम अपनी यूआरएल को पेस्ट कर देंगे। तो यूआरएल स्टोर करने के लिए भी हम एक स्ट्रिंग वेरिएबल बना लेंगे और इसके अंदर अपने उस यूआरएल को पास कर देंगे। एपीआई कॉल करने से पहले हमें एक पैकेज भी इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि है एचटीटीपी, जिसके थ्रू हम एपीआई इसको कॉल कर सकते हैं। तो हम इस एचटीटीपी पैकेज को इंस्टॉल कर लेंगे। तो उसके लिए हम जाएंगे इंस्टॉलिंग में और मैं यहाँ से इस कमांड को कर लूँगा कॉपी और इसको टर्मिनल में रन कर दूँगा। तो यहाँ पर हमारा H T T P package install हो चुका है। तो एक बार हम ऐप को टर्मिनेट करके दोबारा से बिल्ड कर लेंगे। जितने में ऐप बिल्ड हो रहा है, हम सबसे पहले अपने एच टी टी पी पैकेज को कर लेंगे import H T T P H T T P dot dart as H T T P. तो अब इसके बाद हम इस ए पी आई पे गेट रिक्वेस्ट कॉल करेंगे। तो वो कैसे करना है, वो करने के लिए हम यूज़ करेंगे अपने एच टी टी पी पैकेज का H T T P dot get, get function का। तो गेट फंक्शन जो है वो एक्सेप्ट करता है एक फ्यूचर रिस्पॉन्स, नहीं, तो जो हमारा गेट फंक्शन है वो एक वो हमें रिटर्न करता है एक फ्यूचर रिस्पॉन्स और ये एक्सेप्ट करता है एक यू आर आई। तो इस यू आर आई को हम बना लेते हैं। तो यू आर आई का हम यहाँ पे एक इंस्टेंस बना लेंगे, U R I is equals to U R I dot parse. तो पार्स फंक्शन जो है वो एक स्ट्रिंग एक्सेप्ट करता है और ये हमें एक यू आर आई का इंस्टेंस रिटर्न कर देगा। तो हम यहाँ पे पास कर देंगे यू आर एल, जो कि हमारी एक्चुअल यू आर एल है जो हमें कॉल करनी है, और यहाँ पे हम पास कर देंगे यू आर आई। तो ये एक एडिशनली हेडर्स भी एक्सेप्ट करता है, पर हमें हेडर्स देने की ज़रूरत नहीं है। वो क्या है कि हमें पोस्ट रिक्वेस्ट में हेडर्स देने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि कभी-कभार जो हम डेटा भेज रहे हैं वो बैकएंड पे उससे टाइप चेक कर सकते हैं कि हमने क्या डेटा भेजा है। जैसे हम जेसॉन डेटा भेज रहे हैं या मल्टी पार्ट्स डेटा भेज रहे हैं जो कि हम फाइल अपलोडिंग में यूज़ करते हैं। तो गेट रिक्वेस्ट के केस में हमें हेडर्स भेजने की ज़रूरत नहीं है। किसी किसी एक्सट्रीम केस में ज़रूरत पड़ सकती है जब हमें जेसोन के अलावा कोई और डेटा मिल रहा हो तो, पर हमें यहाँ पे पता है कि हमें जेसोन डेटा मिलना है तो हमें हेडर्स भेजने की अभी ज़रूरत नहीं है। तो जो भी हमें यहाँ से रिस्पॉन्स मिलेगा हम उसे एक रिस्पॉन्स वेरिएबल में स्टोर करा लेंगे, या इसको हम रिज़ल्ट भी कह सकते हैं, आप कोई कोई भी नाम दे सकते हैं। तो इसके अंदर हमें फ्यूचर रिस्पॉन्स मिलेगा। तो इसको सिर्फ रिस्पॉन्स में कन्वर्ट करने के लिए हम यहाँ पे लगाएंगे अवेट कीवर्ड, और अवेट कीवर्ड यूज़ करने से पहले हमें इस फंक्शन को एसिंक्रोनस बनाना होगा। तो हमने यहाँ पे अवेट कीवर्ड क्यों लगाया, क्योंकि जो हमारी गेट रिक्वेस्ट है वो हमें डेटा ला के देगी एपीआई पे, जो कि किसी सर्वर पे स्टोर्ड होगा। अब वो डेटा हमें कितनी देर में मिलेगा <clears throat> वो हमें नहीं पता, तो जब तक हमें डेटा नहीं मिलता हम तब तक वेट करेंगे, जो कि हम अवेट कीवर्ड लगा के बता सकते हैं कि हमें जब तक वेट करना है जब तक डेटा ना मिल जाए, और जैसे ही हमें डेटा मिलेगा वो हमारे इस रिज़ल्ट वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। तो अब जैसे यहाँ पे हमारा डेटा रिज़ल्ट वेरिएबल में स्टोर हो जाता है, हम यहाँ पे कुछ कंडीशंस में चेक करेंगे, जैसे कि रिज़ल्ट डॉट स्टेटस कोड, हमें एक ही डॉट लगाना है, तो रिज़ल्ट डॉट स्टेटस कोड। तो अब ये स्टेटस कोड हमें एक इंटीजर वैल्यू रिटर्न करता है, और ये स्टेटस कोड हमें क्या रिटर्न करेगा कि हमें हमारी API कॉल जो है वो सक्सेसफुली कॉल हुई है कि नहीं, यानी कि हमें अलग-अलग स्टेटस कोड देगा। तो मैं आपको कुछ स्टेटस कोड के मतलब बता देता हूँ, जैसे कि अगर हमें स्टेटस कोड मिलता है 200, या अगर हमें स्टेटस कोड मिलता है 201, तो इसका मतलब है हमारी एपीआई रिक्वेस्ट जो है वो सक्सेसफुली कॉल हो चुकी है। अगर हमें जैसे स्टेटस कोड मिलता है 404, इंटरनल सर्वर एरर, और भी कई तरह के कोड होते हैं, वो आप गूगल पे जाके पढ़ सकते हैं। पर सक्सेसफुल API रिक्वेस्ट कॉल होने पे सिर्फ ये दो स्टेटस कोड रिटर्न होते हैं, या तो 200 नहीं तो 201। तो हमने इस पर इफ़ कंडीशन लगा दी है, और एल्स में हम लगा सकते हैं something went wrong, something went wrong या एरर ऑकर्ड, कुछ भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और यहाँ पर जैसे हमें डेटा मिल जाएगा तो हम उस डेटा को प्रिंट करा के देख लेंगे कि हमें डेटा क्या मिला है। तो अब डेटा प्रिंट कराने के लिए रिज़ल्ट जो हमारा रिस्पॉन्स है इसके अंदर एक हमें बॉडी मिलती है, तो ये बॉडी हमें स्ट्रिंग रिटर्न करेगी। तो अब हम इस कोड को करते हैं सेव और चेक करते हैं कि हमारे जो रिज़ल्ट है वो स्टेटस कोड वगैरह और बॉडी सही से आ रही है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं एक बार स्टेटस कोड को भी प्रिंट करा लूँगा कि हमें स्टेटस कोड कितना मिल रहा है।
अब इसे कर लेते हैं हम यहाँ पर सेव। तो हम चाहते हैं कि ये हमारा फंक्शन जो है वो इस क्लास में सबसे पहले कॉल हो। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, तो उसके लिए हमें यहाँ पे मिलता है एक इनिट स्टेट फंक्शन जो कि इस क्लास में सबसे पहले कॉल होगा। तो जैसे ही ये क्लास विजेट ट्री में इंसर्ट होती है तो सबसे पहले जो फंक्शन कॉल होता है वो है इनिट स्टेट। तो इसलिए हम यहाँ पर गेट यूज़र data फंक्शन भी इसके अंदर पास कर देंगे। तो जैसे ये फंक्शन कॉल होगा हमारे ये user get user data function भी कॉल हो जाएगा। तो अभी मैं इसे करता हूँ सेव, और जैसे ही मैं इसे करूँगा हॉट रिस्टार्ट तो हमारे पास ये डेटा आ गया है। और जैसे कि हमने यहाँ पे ये स्टेटस कोड प्रिंट कराया था तो हमें स्टेटस कोड मिला है 200, यानी कि सब कुछ सही है, API कॉल सही से हो चुकी है। और बॉडी के अंदर हमें ये पूरा डेटा मिल चुका है। हमें यहाँ मिली एक लिस्ट और उसके अंदर मिले हैं काफ़ी सारे जेसन के ऑब्जेक्ट, जैसा कि डेटा हमें यहाँ पर ब्राउज़र के अंदर मिला था। तो अब देखते हैं कि हम इस डेटा को कैसे पार्स करेंगे। तो डेटा पार्स करने के लिए सबसे पहले हमें डेटा को एनालाइज करना होगा कि डेटा कितना नेस्टेड है और हमें क्या-क्या डिटेल्स चाहिए। तो ये डेटा है जो हमें मिलने वाला है। तो जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले हमें मिलेगी लिस्ट ऑफ जेसन ऑब्जेक्ट। तो जैसा कि हम इस रिज़ल्ट में देख सकते हैं कि ये जो हमारी बॉडी है ये हमें एक स्ट्रिंग रिटर्न करेगी। तो ये जो हमारी स्ट्रिंग होने वाली है वो एक जेसन इनकोडेड स्ट्रिंग होने वाली है। तो सबसे पहले हमें इसे डिकोड करना होगा जिससे कि हमें हमारे ऑब्जेक्ट और ये लिस्ट ऑफ ऑब्जेक्ट मिल सके। तो इस बॉडी को डिकोड करने के लिए हम यूज़ करेंगे जेसन डॉट डिकोड फंक्शन का। तो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ डिकोडेड जेसन data. इसमें हम पास कर देंगे जेसन डॉट डिकोड फंक्शन। अब ये जेसन डॉट डिकोड फंक्शन हमें मिलता है डार्ट कन्वर्ट लाइब्रेरी से। तो ये ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाती है जैसे ही हम इस स्टेटमेंट को टाइप करेंगे। और डिकोड फंक्शन एक्सेप्ट करता है एक स्ट्रिंग जो कि बेसिकली एक जेसन एनकोडेड स्ट्रिंग होती है। तो हमारे पास जेसन एनकोडेड स्ट्रिंग है ये बॉडी, तो हम इसको पास कर देंगे। तो मैं यहाँ से इसको कट कर लेता हूँ और यहाँ पे इसे कर दूँगा पेस्ट और मैं इसे कर दूँगा सेव। तो अब एक बार हम इस जेसन डिकोडेड डेटा को प्रिंट करा के देखते हैं। दिखने में हमें दोनों डेटा सेम लगेंगे, बस फ़र्क इतना रहेगा कि ये जो हमारा डेटा है वो अब हमारे डार्ट के ऑब्जेक्ट में क्रिएट हो चुका है। यानी जैसा कि अभी हम यहाँ पे देखेंगे तो हमें एक dynamic data टाइप मिलता है, यानी कि हमें ऑब्जेक्ट भी मिल सकता है, लिस्ट ऑफ ऑब्जेक्ट भी मिल सकता है, स्ट्रिंग, इंट कुछ भी मिल सकता है। पर हमें पता है कि यहाँ पे हमें लिस्ट ऑफ जेसन ऑब्जेक्ट मिल रही है। तो इसको हम यहाँ पे फाइनल की जगह लिस्ट डिफाइन कर देंगे, लिस्ट ऑफ dynamic टाइप, और इसको हम करेंगे एक बार हॉट रिस्टार्ट। तो ये डेटा हमारा एक लिस्ट के अंदर स्टोर हो गया है। तो अब ये जो हमारा जेसन ऑब्जेक्ट है ये अगर देखा जाए तो हमारे मैप स्ट्रिंग dynamic के सिमिलर है। तो अगर मैं यहाँ पे मैप स्ट्रिंग dynamic पास करता हूँ तो क्या हमें कोई एरर आएगा? तो हमें यहाँ पे एक एरर आया है जो कि है लिस्ट dynamic, एक सब टाइप नहीं है list of map string dynamic का। जेसॉन डिकोड फंक्शन है वो हमें dynamic टाइप की लिस्ट रिटर्न कर रहा है, तो हमें इस लिस्ट को कन्वर्ट करना होगा लिस्ट मैप स्ट्रिंग dynamic में, क्योंकि हमें पता है ये एक मैप ऑब्जेक्ट है तो हम इसे ईज़िली टाइप कास्ट कर सकते हैं। तो इसको टाइप कास्ट करने के लिए आ, सबसे पहले तो मैं यहाँ से इस लिस्ट को हटा देता हूँ और सेव करके एक बार ऐप को हॉट रिस्टार्ट कर लेते हैं। हाँ, तो हमारा ये डेटा सही से स्टोर हो रहा है इस लिस्ट के अंदर। अब यहाँ पे हम एक और लिस्ट बना लेंगे, मैप स्ट्रिंग dynamic टाइप, और इसको हम नाम देते हैं यूज़र्स data लिस्ट, और यहाँ पर हम पास कर देंगे डिकोडेड जेसॉन data. अब क्योंकि ये लिस्ट है तो हम यहाँ पे मैप फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। तो मैप फंक्शन जो है वो हर एक एलिमेंट के लिए कॉल होता है, तो जो मैप फंक्शन है वो हर एक एलिमेंट के लिए कॉल होगा और ये हमें उस एलिमेंट को रिटर्न भी करता है। तो उस एलिमेंट को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं यूज़र डिटेल्स नेम से। अब क्योंकि ये मैप फंक्शन हर एक एलिमेंट के लिए कॉल होगा तो मैं यहाँ पे पास कर सकता हूँ यूज़र डिटेल्स, और हम यहाँ पे इसको टाइप कास्ट कर सकते हैं as map string comma dynamic. और क्योंकि ये जो मैप फंक्शन है वो इटरेबल रिटर्न करता है तो हमें इसे लिस्ट में कन्वर्ट करना होगा। तो लिस्ट में कन्वर्ट करने के लिए हम टू लिस्ट का यूज़ कर सकते हैं और मैं इसे यहाँ पे कर दूंगा सेव। तो हम अब यहाँ पे डिकोडेड जेसॉन की जगह यूज़र data लिस्ट को प्रिंट करा के देखेंगे और देखते हैं हमें कोई एरर आता है कि नहीं। तो हम इसे करेंगे हॉट रिस्टार्ट और यहाँ पे हमें कोई एरर नहीं आया है, यानी कि हमने सक्सेसफुली इस लिस्ट ऑफ जेसॉन ऑब्जेक्ट को अपने list of map string dynamic में कन्वर्ट कर लिया है। तो अब हम data को और अच्छे से ऑर्गेनाइज करने के लिए मॉडल क्लास बनाएंगे यूज़र्स की। तो मैं यहाँ पे एक और फाइल बना लेता हूँ जिसको मैं नाम दे दूँगा यूज़र मॉडल डॉट डार्ट। तो मैं यहाँ पे एक क्लास बना लेता हूँ यूज़र मॉडल करके, और इसके अंदर हमें उन आ, सारे कीज़ के रिस्पेक्टिव एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा जिसमें हम इन वैल्यूज़ को स्टोर करा सकें। तो अब ये काम हम मैनुअली भी कर सकते हैं, यानी कि मैं यहाँ पे एक एक वेरिएबल को लिख के भी ये काम कर सकता हूँ, पर इसे करने का एक शॉर्ट तरीका है जो कि है जेसन टू डार्ट कन्वर्टर। तो ये क्या है कि हमें यहाँ पे अपना, तो यहाँ पे क्या है कि हमें जेसन ऑब्जेक्ट देना होता है और उसके रिस्पेक्टिव हमें एक मॉडल क्लास बन के तैयार हो जाती है। तो एक काम करते हैं, हम्म, हम यहाँ से इस जेसन ऑब्जेक्ट को कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमें पहले अपनी क्लास का नेम देना है, तो यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ यूज़र मॉडल और जनरेट, हाँ, जनरेट डार्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारी ये मॉडल क्लास जनरेट हो जाएगी। तो अभी के लिए काम करते हैं, आ, क्योंकि, आ, क्योंकि ये एड्रेस और कंपनी फील्ड एक अलग जेसन ऑब्जेक्ट है, तो ये एड्रेस और कंपनी का इसने अलग मॉडल क्लास बना दिया है। तो मैं क्या करता हूँ कि अभी के लिए इस एड्रेस को हटा देता हूँ और कंपनी को हटा देता हूँ, ताकि अचानक से इतना, इतना लंबा डार्ट कोड देख के आप लोगों को कन्फ्यूज़न ना हो। तो मैं फिर से इस जनरेट डार्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से कॉपी कर लूँगा मैं इस कोड को और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर दूँगा। तो ये है हमारी मॉडल क्लास, पर अभी यहाँ पे हमें कुछ एरर्स आ रहे हैं, तो पहले मैं उन एरर्स को चेक कर लेता हूँ, जैसे कि ID can't have a null value, तो ये नल सेफ नहीं है। एक काम करते हैं, क्योंकि हमारा सारा डेटा जो है वो नल तो नहीं आएगा कोई भी डेटा, तो इसको हम नलेबल नहीं बनाएंगे, बल्कि इसको हम करेंगे लेट वेरिएबल से इनिशलाइज्ड, यानी लेट कीवर्ड से इनिशलाइज करेंगे। तो यहाँ पे हमें सारे वेरिएबल के आगे लेट कीवर्ड लगाना होगा और यहाँ पर इन सारे ही वेरिएबल्स को रिक्वायर्ड करना होगा, जिससे कि हम डार्ट के कंपाइलर को ये एश्योरिटी दे सकें कि ये वेरिएबल नल नहीं होंगे। और लेट कीवर्ड का मतलब है कि हम इन्हें आगे चल के इनिशलाइज करने वाले हैं, क्योंकि जैसे हमने अभी हमने यहाँ पे इनिशलाइज नहीं किया है, पर हमारे पास ये श्योरिटी है कि ये आगे जाके इनिशलाइज हो जाएंगे यूज़र मॉडल कंस्ट्रक्टर के थ्रू। तो ये हमारा यूज़र मॉडल का डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है, जिसके थ्रू हम डायरेक्ट इन वेरिएबल को इनिशलाइज कर सकते हैं, और ये हमारा यूज़र मॉडल का नेम्ड कंस्ट्रक्टर है। तो ये एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर, नेम्ड कंस्ट्रक्टर आप लोगों ने डार्ट के ऊप्स कॉन्सेप्ट में पढ़े होंगे। तो हम मेनली यूज़ करने वाले हैं अपने डेटा को पार्स करने के लिए इस नेम्ड कंस्ट्रक्टर का, जो कि है फ्रॉम जेसोन। ये एक्सेप्ट करता है एक मैप स्ट्रिंग dynamic data. अब इस डेटा में हम क्या पास करेंगे, ये पूरा ऑब्जेक्ट। हम इस डेटा में पूरा ऑब्जेक्ट पास करने वाले हैं। तो अब ये इस डेटा से क्या करेगा, इसकी आईडी की निकालेगा। तो ये आईडी की निकालेगा और इसकी जो वन वैल्यू है वो असाइन कर देगा इस आईडी में। सेम ये नेम की निकालेगा, नेम में असाइन कर देगा। यूज़र ने यूज़र नेम की निकाल के यूज़र नेम में असाइन कर देगा और बाकी सारे वेरिएबल्स के लिए सेम होगा। अब ये जो यहाँ पे मैप, मैप फंक्शन है टू जेसोन, ये क्या है, इस फंक्शन के बिल्कुल, इस कंस्ट्रक्टर के बिल्कुल उल्टा काम करता है। यानी कि ये कंस्ट्रक्टर क्या कर रहा है कि हमारे मैप स्ट्रिंग dynamic के ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट कर रहा है हमारे इस यूज़र मॉडल क्लास के अंदर और सारे डेटा को ये हमारे इन वेरिएबल्स के अंदर इनिशियलाइज कर रहा है। पर ये फंक्शन जो है वो हमारे इन वेरिएबल्स से डेटा ले रहा है और इससे ये जो मैप बना हुआ है इसके अंदर कीज़ के रिस्पेक्टिव इन वेरिएबल्स को असाइन कर रहा है और एंड में उस मैप को ये रिटर्न कर दे रहा है। तो अभी हमें इस फंक्शन का कोई यूज़ नहीं है, क्योंकि इस फंक्शन का हम यूज़ करते हैं डेटा को सर्वर पे भेजने के लिए या पोस्ट रिक्वेस्ट के लिए, पर अभी हम सिर्फ गेट रिक्वेस्ट करने वाले हैं, तो हम इस फंक्शन को हटा सकते हैं। और यहाँ पे मैं इसे कर देता हूँ सेव और हम इस फाइल को कर देंगे क्लोज़। अब हम देखते हैं कि अपने इस यूज़र मॉडल क्लास का कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक बाहर लिस्ट बना लेता हूँ जिसका टाइप होगा user model, user model list. अभी के लिए हम इसको एम्प्टी लिस्ट असाइन करते हैं। तो हमें इस यूज़र मॉडल क्लास को इंपोर्ट भी करना होगा। तो यहाँ पे इंपोर्ट हो गई है। अब इसके बाद अब हमें इस लिस्ट को, जिसका कि रिटर्न टाइप है मैप स्ट्रिंग dynamic, इसको कन्वर्ट करना होगा इस लिस्ट में जिसका टाइप है यूज़र मॉडल। तो अब वो कैसे करेंगे अभी देखते हैं। तो इस, तो यहाँ पे मैं पास कर दूँगा user model list is equals to, तो हम सेम वही करेंगे जो कि हमने इस डिकोडेड जेसोन डेटा के साथ किया था। तो हम यहाँ पे लेंगे इस यूज़र डेटा लिस्ट को, यूज़र डेटा लिस्ट, यहाँ पे कॉल करेंगे मैप फंक्शन को, जो कि रन होगा इस यूज़र डेटा लिस्ट के हर एक एलिमेंट के लिए और उस एलिमेंट को हमें रिटर्न भी करेगा, जिससे कि हम उस एलिमेंट को चेंज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसको यूज़र डेटा से ही एक्सेप्ट कर लेते हैं, यूज़र डेटा।
और इस एलिमेंट को दोबारा से लिस्ट में रिटर्न करते टाइम हम इसको चेंज कर देंगे यूज़र मॉडल में। अब यूज़र मॉडल में कैसे चेंज करेंगे? अब जैसा मैंने आपको बताया था, एक तो इसमें ये डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है यूज़र मॉडल। अगर हम इसका यूज़ करते हैं तो हमें एक एक की इसमें अलग से पास करनी पड़ेगी। मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूज़र डेटा जो हमें यहाँ से मिल रहा है और यहाँ से हम आईडी देंगे, तो ये बहुत लंबा प्रोसेस है और इससे हमारा कोड भी काफ़ी यहाँ पे बड़ा हो जाएगा, रिपीट हो जाएगा। तो इसी चीज़ से बचने के लिए हमने ये आ, हमने ये नेम कंस्ट्रक्टर बनाया है फ्रॉम जेसोन। तो यहाँ पे मैं पास करूँगा user model dot from JSON, जो कि कुछ नहीं एक्सेप्ट करता, बस सिर्फ एक map string dynamic type accept करता है, जो कि हमारे पास यहाँ पे ऑलरेडी है यूज़र डेटा। तो इसके अंदर हम पास कर देंगे यूज़र डेटा, और क्योंकि ये मैप एक इटरेबल रिटर्न करता है तो यहाँ पे हम पास कर देंगे टू लिस्ट, जिससे कि ये लिस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसे हम सेव करते हैं और यहाँ पे हम अपने इस यूज़र मॉडल लिस्ट की लेंथ प्रिंट करा के देख लेंगे सब कुछ सही काम कर रहा है कि नहीं। तो हमारे ये यूज़र मॉडल लिस्ट की लेंथ टेन है, यानी सब कुछ सही काम कर रहा है। तो अब हम एक बार इसको स्क्रीन पर शो करके देख लेते हैं कि जो हमारा डेटा है उसको हम स्क्रीन पे कैसे शो करेंगे। तो उसके लिए हम जाएंगे बॉडी में और यहाँ पे एक लिस्ट व्यू बिल्डर असाइन कर देंगे, लिस्ट व्यू बिल्डर पास कर देंगे। तो लिस्ट व्यू बिल्डर में हमारे ये आइटम बिल्डर रिक्वायर्ड रहता है, जिसमें हम पास करेंगे कि हमें किस तरह के विजेट को बिल्ड करना है लिस्ट व्यू बिल्डर के अंदर। और ये आइटम बिल्डर जो है वो दो पैरामीटर हमें रिटर्न करता है, कॉन्टेक्स्ट और इंडेक्स आइटम का। तो इंट तो यहाँ पे हम इंटीजर को इंडेक्स से एक्सेप्ट कर लेंगे और बिल्ड कॉन्टेक्स्ट को कॉन्टेक्स्ट से, और इसमें हम रिटर्न कर देंगे एक लिस्ट टाइल, लिस्ट टाइल। और इसके अंदर हमें और भी काफ़ी सारे पैरामीटर्स मिल जाते हैं, जैसे कि आइटम काउंट। आइटम काउंट में हमें एक इंटीजर पास करना होता है, जिससे कि हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि कितने बार इस विजेट को स्क्रीन पे हमें रेंडर कराना है। तो इसमें हम पास कर देंगे ये user model list dot length, user model list dot length, जिससे कि जितने भी इस लिस्ट में डेटा होगा उतनी बार ये लिस्ट टाइल रेंडर हो जाएगी। अभी के लिए हम टाइटल में एक टेक्स्ट पास कर देते हैं नेम, और यहाँ पे सबटाइटल में भी हम एक टेक्स्ट पास कर देंगे यूज़र डिटेल्स। तो हमारे पास यहाँ पे दस बार ये लिस्ट टाइल रिटर्न हुई है क्योंकि हमारे यूज़र मॉडल लिस्ट की लेंथ टेन थी। तो अब हम क्या करते हैं कि इसको यहाँ से कांस्टेंट हटाते हैं और जो हमें यूज़र मॉडल लिस्ट से डेटा मिलेगा वो यहाँ पे पास करेंगे। तो टाइटल में हम पास करेंगे यूज़र का नेम। तो सबसे पहले हम एक यूज़र मॉडल का यहाँ पे इंस्टेंस बना लेंगे, यूज़र डिटेल्स, और इसके अंदर हम पास कर देंगे यूज़र मॉडल लिस्ट, जो कि एक लिस्ट ऑफ यूज़र मॉडल है, और इसका हम एक स्पेसिफिक इंडेक्स पास कर देंगे, जो कि इंडेक्स हमें मिलेगा इस आइटम बिल्डर से। अब इसको हम करेंगे यहाँ पे सेव और यहाँ पे हम पास कर देंगे इस यूज़र डिटेल्स को। उसके लिए इस कांस्टेंट को हटाना पड़ेगा, यूज़र डिटेल्स डॉट नेम। तो अब जैसे मैं इसे सेव करूँगा तो हमारे पास यहाँ पे जो यूज़र मॉडल लिस्ट के अंदर डेटा था तो उन यूज़र्स का नेम हमें यहाँ पर दिखना चालू हो जाएगा। अब हम चाहे तो इस सबटाइटल के अंदर और भी यूज़र की डिटेल्स दिखा सकते हैं, जैसे कि यूज़र नेम हो गया, ईमेल, ये सब भी हम दिखा सकते हैं। तो एक्स फॉर एग्ज़ाम्पल ये हमारे पास टेक्स्ट है, यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ यूज़र डिटेल्स डॉट ईमेल, इसे करता हूँ सेव, तो हमें यहाँ पे ये ईमेल मिल जाएगी। हम और भी पैरामीटर्स यहाँ पे पास कर सकते हैं, जैसे कि ये था ईमेल। अब मैं यहाँ पे नेक्स्ट लाइन ऑपरेटर का यूज़ करूँगा और यहाँ पर इसको कॉपी करके ईमेल की जगह पास कर दूँगा यूज़र नेम। ये यहाँ पे हम पहले यहाँ पे यूज़र नेम पास कर देता हूँ और इसे करूँगा जैसे ही सेव, तो यहाँ पे हमें यूज़र नेम फिर ईमेल भी मिल जाएगी। तो अब इसके बाद जैसा कि हमने यहाँ पर देखा था कि इस हमारे यूज़र मॉडल में जो हमें ये एड्रेस मिल रहा है और कंपनी इन्फॉर्मेशन मिल रही है वो इंक्लूडेड नहीं है। तो उसे इंक्लूड करने के लिए हम चाहे तो नया ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, जैसा कि हमें यहाँ पे मिला था जेसन टू डार्ट। तो यहाँ पे हम इसको एक बार कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर दूँगा। और पेस्ट करने के बाद हम इस जनरेट डार्ट पे करेंगे क्लिक, तो हमारे यहाँ पे बहुत लंबी डार्ट फाइल क्रिएट हो जाएगी। तो एक काम करते हैं, हम इसको कॉपी करके अपने कोड में करते हैं यहाँ पे पेस्ट, और यहाँ पे आएंगे हमें काफ़ी सारे एरर्स। ये वही सेम एरर्स है जो या तो हमें ये आईडी नेम वगैरह को नलेबल बनाना पड़ेगा क्योंकि हम इन्हें शुरू में इनिशलाइज नहीं कर रहे हैं, पर हम ऐसा नहीं चाहते, तो हम इसे जल्दी से मैं सारे एरर्स को फिक्स कर देता हूँ।
हाँ तो यहाँ पे मैंने उन सिंपल एरर्स को तो फिक्स कर दिया है, पर अभी यहाँ पे कुछ एरर्स और हैं, जैसे कि ये एरर। तो यहाँ पे हमने ये चेक किया है कि जेसोन एड्रेस नल है, अगर नल नहीं है तभी हम इस एड्रेस को असाइन करेंगे, नहीं तो नल पास कर देंगे। पर क्योंकि हमें पता है कि ये वैल्यू नल नहीं आने वाली, क्योंकि ये सारे इसमें सारे ऑब्जेक्ट्स में है, तो हम इस नल वाले स्टेटमेंट को यहाँ से हटा सकते हैं और यहाँ पे इसे डायरेक्ट पास कर सकते हैं। सेम हम करेंगे इसके लिए, क्योंकि ये वैल्यू नल नहीं आएंगी, पर जिस केस में ये नल आ सकती है वहाँ पे हमें इन्हें हम सिंपली ऐसे क्वेश्चन मार्क लगा के नल बना सकते हैं, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हमें इस टू जेसोन फंक्शन का काम नहीं है, हम इसे भी हटा देंगे। यहाँ से भी इस टू जेसोन को हटा दूंगा और सेम ये यहाँ पे भी ये नलेबल नहीं आएगा, यहाँ से भी हम इस टू जेसोन को हटा देंगे और यहाँ से भी। तो अब एक बार देख लेते हैं कि हमारे ये API integration कैसे काम कर रहा है। तो सबसे पहले यूज़र मॉडल के अंदर हम पास करेंगे यूज़र के डेटा को, जो कि जाएगा फ्रॉम जेसोन डेटा के थ्रू। तो ये सिंपल वाले तो हमने समझ लिए हैं, जो कि डायरेक्ट वैल्यू को जेसोन के अंदर से ले रहा है, जेसोन के की से लेके हमारे इस वेरिएबल के अंदर असाइन कर देते हैं। अब बात आई हमारे इस जेसोन एड्रेस की, जो कि अपने आप के अपने आप में एक जेसोन ऑब्जेक्ट है। तो अब इस जेसोन ऑब्जेक्ट को भी पहले पार्सिंग की ज़रूरत है, क्योंकि हमें इस जेसोन ऑब्जेक्ट के ये स्ट्रीट, सिटी, जिप कोड और ये जियो का यूज़ करना है। तो इसको पार्स करने के लिए क्या किया है कि यहाँ पे एक और क्लास बना दिया है एड्रेस नेम से। तो एड्रेस नेम के अंदर एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है और एक नेम्ड कंस्ट्रक्टर है फ्रॉम जेसोन, जैसा कि सेम ये यूज़र, यूज़र मॉडल के अंदर था, यूज़र क्लास के अंदर था। तो अब इसके अं-, इसके फ्रॉम जेसोन फंक्शन में क्या हो रहा है कि स्ट्रीट, सिटी वगैरह सारे कीज़ जो है वो इस मैप से ले रहा है और इन्हें इन वेरिएबल्स के अंदर असाइन कर दे रहा है इनकी वैल्यूज़ को। तो अब इसके अंदर भी एक वेरिएबल है जियो करके, जो कि एक अलग अपने आप में मॉडल क्लास है। अब ये क्यों? क्योंकि ये जो जियो की है इसके अंदर एक और जेसोन ऑब्जेक्ट है जो कि दो कीज़ जो कि दो कीज़ कंटेन करता है, लैट और लॉन्ग, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड। तो इसको पार्स करने के लिए भी एक और क्लास बनी हुई है जो कि मॉडल क्लास है जियो, और इस जियो के अंदर भी एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है और एक नेम्ड कंस्ट्रक्टर है फ्रॉम जेसोन। तो फ्रॉम जेसोन फंक्शन एक मैप एक्सेप्ट करता है जेसोन, जो कि हमारी जियो की होगी। तो इसको यहाँ पे पास किया है और ये यहाँ से लैटिट्यूड की लैटिट्यूड की की वैल्यू इस लैटिट्यूड में असाइन कर देगा और लॉन्गिट्यूड की की वैल्यू इस लॉन्गिट्यूड वेरिएबल या एल एन जी वेरिएबल के अंदर असाइन कर देगा।
तो इस तरह से ये अब कोड काम करेगा। तो हम इसको करते हैं एक बार हॉट रिस्टार्ट, जिससे कि हमारे ये वेरिएबल्स अच्छे से इनिशलाइज हो जाएं। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा आ, हम एक एक मिनट के लिए इस यूज़र नेम को हटा के एड्रेस में से इस स्ट्रीट की वैल्यू और जियो में से लैट और लॉन्ग की वैल्यू यहाँ पे असाइन करते हैं। तो यूज़र नेम डॉट एड्रेस, अब एड्रेस भी क्योंकि एक मॉडल क्लास है तो हम यहाँ पे और इसके अंदर के वेरिएबल्स को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें स्ट्रीट एक्सेस करना है तो हम स्ट्रीट सेलेक्ट कर लेंगे। अब स्ट्रीट एक स्ट्रिंग है तो इसको हम फर्दर और इसमें कुछ नहीं कर सकते, बस जो भी डिफाइंड फंक्शन है जैसे टू स्ट्रिंग वगैरह, स्प्लिट वगैरह, ये सब यूज़ कर सकते हैं, पर हमें सिर्फ इसकी वैल्यू दिखानी है तो वो हम नहीं करेंगे। अब यहाँ पे हमें जियो क्लास का यूज़ करना है, तो जैसा कि हम यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले आएगी हमारी मॉडल क्लास, फिर आएगी हमारी ये address class, address model class, उसके बाद जाके आएगी हमारी ये जियो मॉडल क्लास। तो हमें सबसे पहले यूज़ एक्सेस करना होगा एड्रेस मॉडल क्लास को, फिर हम एक्सेस करेंगे जियो मॉडल क्लास को, फिर उसके अंदर के हम ये लैट वैल्यू जो कि लैटिट्यूड वैल्यू है उसे एक्सेस करेंगे। तो मैं यहाँ पे करूँगा सेव, और यहाँ पे हमारे आ, सबसे पहले आ रहा है नेम, फिर आ रहा है हमारा स्ट्रीट, फिर आ रही है हमारी लैट की वैल्यू, लैटिट्यूड की वैल्यू। अब जैसा कि आपने नोटिस किया होगा कि जैसे मैं इसे आपको हॉट रिस्टार्ट करता हूँ तो हमें यहाँ पे कुछ नहीं आता है, पर जैसे ये डेटा आ गया है तो अब मैं इसे सेव करूँगा, स्टेट चेंज होगी, तब हमारे यहाँ पे ये लिस्ट व्यू बिल्डर रेंडर होता है। इसलिए हमने अवेट कीवर्ड का यूज़ किया था कि जब तक हमारा डेटा ना आए तब तक हम उसे एक्सेस ना कर पाएँ। अब डेटा आने में थोड़ा टाइम लग रहा है, पर हमारे स्क्रीन पे जो विजेट्स है वो पहले रेंडर हो जा रहे हैं, इसलिए हमें स्क्रीन पे शुरू में कुछ नहीं दिखता है। जैसे अभी मैं हॉट रिस्टार्ट करूँगा तो हमें ये स्क्रीन के विजेट्स पहले रेंडर हो गए, पर डेटा थोड़ी देर बाद आया। तो यहाँ पे हम सेट स्टेट फंक्शन कॉल करेंगे जैसी हमारी ये लिस्ट यूज़र मॉडल लिस्ट में असाइन होती है, तो जिससे क्या होगा कि हमारी स्टेट भी साथ के साथ चेंज हो जाएगी, यानी कि जैसी हमारी लिस्ट असाइन होगी तो विजेट्स दोबारा से एक बार रीबिल्ड होगा और हमें डेटा दिख जाएगा। अगर मैं यहाँ पे हॉट रिस्टार्ट करूँगा, एक, एक सेकंड बाद हमें स्क्रीन पे शो हो जाता है। तो अगर आप चाहो तो यहाँ पे लोडिंग इंडिकेटर भी लगा सकते हो। जैसे कि अगर हमें यहाँ पे लोडिंग इंडिकेटर लगाना है तो हम एक बूलियन वेरिएबल बना लेंगे इज़ लोडिंग नेम से, जिसकी इनिशियल वैल्यू हम रखते हैं ट्रू, क्योंकि इनिशियली डेटा लोड हो रहा होगा इसलिए हमने इसकी वैल्यू को रखा है ट्रू। और जैसे ही हमारा डेटा लोड हो जाएगा यहाँ पर तो हम इस इस लोडिंग की वैल्यू को कर देंगे फॉल्स। अब हम इस इस लोडिंग वेरिएबल के ऊपर कुछ कंडीशंस लगा सकते हैं जिससे कि हम विजेट्स को अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ करता हूँ तो हम चेक कर सकते हैं कि अगर इस लोडिंग की वैल्यू ट्रू है, यानी कि डेटा अभी लोड हो रहा है, तो हम सेंटर में एक सर्कुलर प्रोग्रेस इंडिकेटर शो कर देंगे और एल्स में, यानी कि जब हम ये कॉलन लगाते हैं उसका मतलब होता है एल्स। अगर इस लोडिंग की वैल्यू फॉल्स है तो हमें ये लिस्ट व्यू बिल्डर दिखेगा, इस लोडिंग की वैल्यू ट्रू है तो हमें ये सेंटर में सर्कुलर प्रोग्रेस इंडिकेटर दिखेगा। तो अगर मैं इसे सेव करूँगा तो हमें ये सर्कुलर प्रोग्रेस इंडिकेटर दिख रहा है, क्योंकि इसकी वैल्यू अभी फॉल्स नहीं हुई है, क्योंकि हमने अभी अभी असाइन किया था। तो जैसे मैं इसे हॉट रिस्टार्ट करूँगा सर्कुलर इंडिकेटर आएगा और फिर जैसे ही इसकी वैल्यू फॉल्स होगी ये हट जाएगा। एक बार दोबारा देखते हैं, इंडिकेटर आया और ये डेटा आने के साथ साथ हट गया। तो इसी तरह से हम API integration कर सकते हैं। तो ये तो मैंने आपको यूज़र एंड पॉइंट का बता दिया कि इंटीग्रेट कैसे करना है। आप प्रैक्टिस के लिए ये पोस्ट्स, कमेंट्स, इन सब के API इंटीग्रेट करके देख सकते हो, जिससे आपको और प्रैक्टिस हो जाएगी और बेटर आइडिया हो जाएगा आप खुद से ट्राई करोगे तो कि API integration कैसे काम करता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।